वुम तो बजबस से आया है अज मेरा मा तो खाना बना दिया हम तो जाना बजबस से अच्छा मेरा घर बजबस है खाना लेकर आया मूदी जी के लिए आज राद भर यहीं रहेंगे हम इंतजार करेंगे सुबह तक अच्छा मूदी जी के लिए रेली में पहले ही आचुके हैं अभी वज़े रहे हैं टाइम किता है अभी साथ वज़े रहे हैं रात की अलुभजय बना दिया मेरा मम और यह अभी से आचुके हैं आपर तो देखेंगे किस तरीके तो दो दिन नहीं आएगा कमपणी में जा रहा है मोधी के लिए अच्छा है ठीक है लेकिन आया है मोधी जी बंगाल में लाएंगे जोरू लाएंगे अच्छा है ठीक है उसको तो कोटी कोटी पुनाम करेगा हम मोधी जी से मिलने जाएगा ठीक है अरण चालता है मिट शोक डीत बंगाल में पुछोमुंत्री होगा तो कोठी पुनाम उसको जी के लिए मंता बेनारृटि के लिए क्या कहत हेंगे मंता बेनार जी खरात नहीं है उसके जैसा मुखो मुंत्री पुस्चि मंगल में और नहीं होगा लेकिन उसका जो नीचे तला जो आदमी जो है ना उसके लिए खराब हो गया इसलिए मोदी जी ठीक है तो आप ये बताईए आप कहरें ममता बनर जी ठीक है ठीक है लेकिन वो तो जैसराम पे भी भड़क जा कुछ नहीं है कुछ नहीं है लेकिन मुखो मुंत्री जो मुमता बनर जी जो है वो खराब नहीं है लेकिन उसको जो नीचे वाला जो आदमी जो सब है ना वो सब खराब है तो बंगाल में आप तो पहली आचके खाना हाना लेकिन दो दिन पहले आना चाहिए हमको हम तो कर लो मेरा माँ खाना बना दिया मुदी के लिए हम आया है तो मोधी के लिए कहना नहीं से हम यहां पर आपको सीधे दिखा करा है परहरे हैं कर दो तारीके से प्रधानुंत्री नहीं, नीक की पूरिखियों और के और यह ब्धी दो कुंटने वाली करें यहां पर कुछ हैं। हेलो क्या कहेंगे आप कल रेली है प्रधान मुंत्री की कुछ पोलेंगे इधार आज आईए अच्छा सुनिए क्या नाम है आपका मेरा नाम राजु मॉलिक है अच्छा कल रेली है और आप तैयारी कर रहे हैं पर कितने लोग आ सकते हैं और कितनी बड़ी लहर बंगाल में बहुत बड़ी लहर होगी क्योंकि प्रधान मुंत्री जो है हमारे लिए हमारा सब के लिए है तो कल साइद बहुत लोग होगा और मै है अकिन से कह सकते हो कि बेंगोल की ज्यादा से ज्यादा लोग काले हां भेर जमाएंगे तो मंता बनर जी क्या लग रहा जाएगी इस बार मुझे तो नहीं पाता क्योंकि मैं रिजाल्ट कुछ नहीं कह सकते है क्योंकि मैं यह नहीं कहांगा कि कौन जितेगा कौन हरेगा लेकिन विश्वास है प्रधान मंत्री के उपर प्रधान मंत्री के पास पूरा विश्वास है कि सरकार बनेगी बीजेपी प्रधान मंत्री को विश्वास है हाँ विश्वास थोड़ी विश्वास तो हो गई इसलिए तो वो लड़ लाए ऐसा कर रहा है काम कर रहा है लड़ तो कर रहे हैं तो बंगाल से सारे लोग जितने ममताव एनरजी के साथ थे वो सारे उसके MLA भाग भाग के BJP में सामिल हो रहे हैं क्या वाज़ाओ क्यों डर है इतना ना देर नोट देर इनिमोर देर इस इंक्लूडर पॉलिटिकल पार्टी लीडर सो आई डों नो अबाउट में आज़र बंगाल के बहुत बड़े स्टार है सेर हैं टाइगर हैं अचल लग के लोग उनको देखेंगे कि वह कहां चा रहे हैं तो अगर वह यहां आए तो उसका कितना बड़ा प्रभाव पड़ेगा बहुत बड़ी प्रभाव पड़ेगी और सबको अच्छा लगेगा और मैं बहुत खुंस हूँ इस सेशन के लिए मुझे बहुत बड़ा अच्छा लग रहा है बहुत अच्छा लग रहे हैं और प्रधानवंत्री जी आएंग जैस्रीराम भी कहेंगे ममतावनरजी को गुसा आ रहा है तो हम क्या कर सकते हैं गुसा तो सबको आती है चैसी राम पर थोड़ी आना नहीं चाहिए तभी देखो हम सब के लिए तो चले ना अपोजीट पार्टी नहीं रहेगी तो हाँ वह बात है लेकिन अपोजीट कैसा अपोजीट मंदा धुर्गा मन धुर्गा पूजा होता है बहुत साइं उस पर भी रोक लगाने की कोशिस हो जाती है और यह चीजें है जैसी राम है इसमें कोई वह राजनीती होनी नीची है वैसे लेकिन होता है इसकी वज़ा से कित कल्चर कल्चर सबके अलग अलग होते हैं हम बिंगॉल है बिंगॉल कल्चर पसंद करते हैं जो बिहारी है वो बिहारी कल्चर गुजराडी गुजराडी कल्चर कल्चर सबके लिए समान होती है जो जिसे रिस्फेक्ट करते हैं लेकिन अगर उस कल्चर पर वहां की मुख्य मंत्री उस रोक लगाए तो उसका कितना बड़ा प्रभाव है वह तो आच्छा नहीं है प्रभाव लगाना अच्छा नहीं नहीं है बहुत बड़ा एफिक्ट पर दोस्तों कल इस रेली पर सभी की नजरें बनी होगी कि किस तरीके से अब ममताव मंताव उनर्जी है मंताव आर्जी मंताव जीत सकती है या वह तो देखने वाली बात होगी कल इस ground में कितनी भीड आएगी क्या इस फिल्ड का नजारा होगा कितने लोग आएगे उस पर पूरे देश की नजरेटिकी होगी ममता बनर जी भी इसको देख रही होगी और दूसरी तरफ टीमसी और कॉंग्रेस है वो भी इसरेली को देख रही होगी कि क्या इस पर इसरेली प्रिवी नरेंद मोदी के साथ इस ground में सौरव गांगली और मिथुन चक्रवती के साथ जो टीमसी के जितने भी बिधायक और बड़े निता बीजेपी में सामिल हुए अगर वो एक साथ यहां इस मंच में पहुँचे तो समझ लो बंगाल में परिवरता निस्षिद है और कि ममता बनर जी को इस बार सरकार बनाने में बहुत दिकत आने वाली है और बीजेपी सरकार बनाने की पूरी कोशिस करेगी इसमें कोई वो नहीं है क्योंकि हमिस्सा की जो रणनीती है बंगाल में उन्होंने कहा है कि दोसों के पार इस बार होगा और दोसों पार के जो आं जोखड़े आये हैं उसके बाद तो बीजेपी का यहां पर चुनाव जीतना बहुत ही आसान लग रहा है लेकिन अगर ममता बेनर जी यहां पर सो के उपर सीटें लेके आएगी तो ममता बीजेपी टीमसी को तोड़ने में पूरी तरीके से काम्याब रहेगी और बीजेपी य असानी से सरकार बना लेगी तो आप देख सकते हैं यह ग्राउंड है और हम यहां पर पहुंचे हुए हैं देखने के लिए कि यहां की व्यवस्ता कैसी है और प्रदान मंतरी नरेंद मोदी जब कल आएंगे तो क्या-क्या किस तरीके से ममता बनर जी पर अटेक करेंगी कित कि अग्रिव और और यहां पिए दिखा रहे हैं आपको हम बंगाल से और कल आप सभी हमारे चैनल को जरूर देखिये करेंगे और यहाँ पर जो लोग आएंगे उनकी बात है हम आपको बताएंगे कि क्या वो लोग सोच रहे हैं वो किस वज़ा से परिवर्तन करना चाहते हैं तो लोग देखते हैं क्या क्या कहेंगे इस रेली के लिए और यहां सिदे हम अभी ग्राउन के पास है और आपको बता दें ममता बनर जी की मुस्किलें इस समाई बहुत बड़ी हुई हैं क्योंकि ममता बनर जी के जितने भी बड़े बड़े ML हैं वो BJP में सामिल हो रहे हैं कोई दिल्ली में जाके सामिल हो रहा है कोई पस्चिम बंगाल में सामिल हो रहा है तो पस्चिम बंगाल में जो हालात हैं उसको देखते हुए क्या भी जेपी इस बार तो जो ग्राउंड में लोग हैं ममता बनर जी की विदाई का मन बना रहे हैं लेकिन अब ये अंतिम नतीजे जब तक वोटिंग होगी रेली होगी इसमें कितना बदलता है माहौल वो हम आपको देखेंगे बताएंगे और यहां पर आप देख सकते है ग्राउंड आपको दिखा रहे हैं जए सकते हैं